आप सबको पता है कि GPSC ने अपना फाइनल आंसर की हम लोगों के सामने रख दिया है फाइनल आंसर की के बाद जितने लोगों ने अभी तक मुझे मैसेस किया या फोन किया है उसके हिसाब से यह समझ में आ रहा है कि उनका जो पहले मार्क्स हो रहा था उसमें कोई बहुत जादा बदलाओ होने वाले इस्तिकिमी है क्योंकि वैसे भी आयोग ने पेपर टू में सिर्फ एक क्विस्टन को कंसिडर किया है पेपर वन में आप सबको पता है कि दो मार्क्स सबके लिए गरांटेड हो चुका है और रिस्ट जो 11-12 क्विस्टन की बात हो रही है तो आंसर में या जो पहले आपने स्कोर कर रखा था उसमें बहुत बदला हो होता हुआ नजर नहीं आ रहा है ठीके कुछ लोगों का तुड़ा उपर बढ़ा है तो कुछ लोगों का नीचे गया है तो कुल मिलाकर के मेरा जो अनुमान आ रहा है इस पटिकुलर टाइम में वो यह लगता है कि on and average result के लिए जो हम लोगों पहले संभॉना बैक किये थे वही कुछ इस्थिति अभी भी बना हुआ है तो इस समय जो कटफ होने की संभॉना है मेरा जो अपना नजरिया है वो यह है कि जनरल का कटफ 120 के आसपास जाएगा इसमें प्लस टू माइनस टू का सीन बनता है तो इसके आसपास में जनरल का कटफ जाने वाला है EWS और BC के 1 या 2 बहुत ज़्यादा अंतर नहीं पड़ेगा एक दो नमबर का इजर उदर हो तो अलग बात है अजर्वाइज जो जनरल का कटफ होगा EWS का थोड़ा सा नीची एक नमबर आप कर लिजिए तो कमो बेस उसी स्कूर पर होने जा रहा है BC 1 और 2 का भी कमो बेस एक दो नमबर ही आगे पीछे होगा या फिर बिल्कूल जनरल और BC का लगभग बराबर होने जा रहा है ठीक है इसके अलावा ST का टटप ऐसा है कि जनरल और ST में बहुत ज़्यादा अंतर होने का इस्थिति मुझे नज़राता है 115, 117 ये ST काटेगरी में जो विद्यारती है उनका स्कूर होना चाहिए और इसी तरीके से SC कास्टेगर कास्ट के लिए 112, 113 के एराउंड अगर स्कूर है तो आप कमो बेस ये मान के चलें कि आप से पोईशन में है और इससे उपर अगर आपकी स्थिति है इससे ज़्यादा आपने स्कूर कर रखा है तो आपको मेरे ख्याल से बिलकुल भी घबराने और सुचली क्या हो सकता नहीं आप आगे अपना मेंस का निस्टित तोर पे तैयारी आज से ही प्रारम कर दें और मुझे लगता है कि आज जब इनका फाइनल आंसर किया गया है तो ऐसे सिती में रिजल्ट दो से तीन दिन मैक्सिम मतब राम नौमी के पहले निस्टित तोर पे यह रिजल्ट आ जाएगा और अगर राम नौमी के आस पास में रिजल्ट आ गया तो इसका मतलब यह हुआ कि बैक लोग का एक्जाम का जो तारीख हिन लोगों ने रोगसरवाचुनाओ के रिजल्ट के बाद टेंटिटिव रखा है तो हमको लगता है कि सिकन्ड या थर्ड वीक में मतलब कि बैक लोग के एक्जाम के खतम होते ही इसको भी कहीं ने कहीं स्टार्ट कर दिया जाएगा तो कुल मिलाकर कि कितना वक्त आपके हाथ में है इस बात को देख लिए और इसके एराउंड अगर आपका स्कोर है जो मैं नहीं भी बताया है तो आप अपनी तैयारी को आगे बहाने का काम केजिए दो से तीन दिन में अगर इजर्टी आ जाता है जिसके सम्होरा प्रवल हो गई है तो फिर हम लोग एक आगे की रमीती पर भात करेंगे और फिर हम लोग चर्चा करेंगी कि कितना जो वक्त बचा है हम लोग को अब क्या कर लेना चाहिए तो मेरी सुब कामनाए है आपस दोगों के साथ वस्यों आपस बेस्ट और फिर हम लोग आगे रमीती पर बात करते हैं चलिए मिलते हैं जली